Hello friends, welcome to crazy GK trick. तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम टॉपिक वाइज करंट अफेयर्स 2022 की सीरीज को आगे बढ़ाते हुए दिवस और थीम 2022 पे यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। इसके पहले देखिए, हमने लास्ट वीडियो में चर्चित पर्व एवं त्यौहार पर डिस्कस किया था और उस टॉपिक को बहुत ही अच्छे से कवर किया था। अगर आपने इसके पहले के सभी टॉपिक के वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट को फॉलो कर लीजिए, वहां पर आपके लिए सभी वीडियो अवेलेबल हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और 2022 के सभी डे और थीम्स को यहाँ पर एक-एक करके जान लेते हैं। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक और शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए सबसे पहले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है। 2022 में इसकी थीम क्या थी? तो देखिए, पहला तो आपको यही फैक्ट मिल गया कि वर्ल्ड वाटर डे हर साल कब मनाया जाता है, तो ये 22 मार्च को मनाया जाता है। 1993 से हर साल 22 मार्च को विश्व जल दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। पूरे वर्ल्ड में फ्रेश वाटर के प्रति लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से और लोग पानी को सहेजें, उसका संचय करें और व्यर्थ में उसको ना बहाएं, इसके लिए जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से वर्ल्ड वाटर डे मनाया जाता है। अब देखिए, 2022 में ground water making the invisible visible, ये विश्व जल दिवस 2022 की थीम थी। सबसे पहली बार वर्ल्ड वाटर डे मनाने का विचार देखिए 1992 में आया था। तब यूनाइटेड नेशन महासभा ने एक प्रस्ताव पास किया और उसके बाद 1993 में 22 मार्च से हर साल इसे मनाया जाना शुरू किया गया। तो 2022 में देखिए थीम पूछी गई है, तो ये है ground water making the invisible visible. Answer हो जाएगा आंसर डी। ये वर्ल्ड वाटर डे की 2022 में थीम है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो इंटरनेशनल ओलंपिक डे हर साल देखिए 23 जून को मनाया जाता है। यह दिन देखिए हर साल आधुनिक ओलंपिक खेलों के जन्म के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। पहली बार इसे 23 जून 1948 को मनाया गया था और तब से लेकर प्रतिवर्ष ये 23 जून को ही हर साल मनाया जाता है। इसे मनाए जाने का श्रेय अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति को दिया जाता है, जिसकी स्थापना 23 जून अठारह सौ चौरानवे में की गई थी और इसी समिति की स्थापना के उपलक्ष्य में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस मनाया जाता है। इस समिति का मुख्यालय स्विट्जरलैंड के लुसाने में है और वर्तमान में थॉमस बाक इसके अध्यक्ष हैं। कौन सी कमेटी है? अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति। इसी संस्था की स्थापना के उपलक्ष्य में इंटरनेशनल ओलंपिक डे हर साल 23 जून को मनाया जाता है।
वर्ष के किस दिन अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है? तो देखिए, international day for biological diversity, अगर इस डे की हम बात करें तो पूरे वर्ल्ड में जैव विविधता के बारे में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से और पृथ्वी के संतुलन को बनाए रखने के लिए जैव विविधता कितनी ज़्यादा ज़रूरी है, इसके बारे में लोगों में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से हर साल 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, जो कि अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस है। 2022 में सभी जीवन के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण, ये अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस की थीम थी। कब मनाया जाता है? 22 मई को हर साल अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाइए। प्रतिवर्ष विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए, आपको नाम से ही समझ में आ जाएगा फ्रेंड्स कि पूरे वर्ल्ड में बच्चों को बाल श्रम से बचाने और बच्चों के शोषण को रोकने के लिए 12 जून को हर साल विश्व बाल श्रम निषेध दिवस के रूप में मनाया जाता है। 2022 में 12 जून को यह मनाया गया था और 2022 में universal social protection to end child labour बाल श्रम निषेध दिवस की थीम थी। हर साल 12 जून को यह दिवस पूरे विश्व में मनाया जाता है। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के अनुसार पूरे वर्ल्ड में एक सौ बावन मिलियन से ज़्यादा बच्चे ऐसे हैं जो कि बाल श्रम में लगे हुए हैं और इनमें से भी बहत्तर मिलियन बच्चे ऐसे हैं जो कि खतरनाक तरीके के काम कर रहे हैं। इसे रोकने के लिए हर साल विश्व बाल श्रम निषेध दिवस 12 जून को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत देखिए 2002 में पूरे विश्व में की गई थी। विश्व बाल श्रम निषेध दिवस 12 जून को मनाया जाता है। विश्व ओजोन दिवस 2022 की थीम क्या थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है और नॉर्मली इसकी डेट पूछी जाती है कि ये कब मनाया जाता है। पहले हम उद्देश्य की बात करते हैं। तो पूरे वर्ल्ड में देखिए ओजोन परत संरक्षण के लिए विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को हर साल मनाया जाता है। अब इसे 16 सितंबर को ही क्यों मनाया जाता है? तो देखिए 16 सितंबर 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर सभी देशों ने हस्ताक्षर किए थे, जो कि ओजोन परत के संरक्षण से संबंधित था। आगे चलकर 16 सितंबर 1995 में इस दिवस को मनाए जाने की शुरुआत की गई थी। 2022 में global cooperation protecting life on earth विश्व ओजोन दिवस की थीम है। आंसर ए हो जाएगा। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, पूरे विश्व में ओजोन परत के संरक्षण के लिए लोगों को जागरूक करना और सभी देशों को कार्बन उत्सर्जन को कम करने के प्रति प्रोत्साहित करना इस दिवस को मनाए जाने का उद्देश्य है। विश्व ओजोन दिवस हर साल 16 सितंबर को मनाया जाता है।
नेक्स्ट देखिए, विश्व दुग्ध दिवस 1 जून को मनाया गया, 2022 में इसकी थीम क्या थी? तो पहला देखिए क्वेश्चन तो यही कलेक्ट कीजिए कि विश्व दुग्ध दिवस कब मनाया जाता है। तो ये मनाया जाता है देखिए हर साल 1 जून को। यूनाइटेड नेशन के खाद्य एवं कृषि संगठन के द्वारा हर साल 1 जून को विश्व दुग्ध दिवस के रूप में मनाया जाता है। डेयरी क्षेत्र से जुड़ी हुई गतिविधियों को प्रोत्साहित करने और उसकी तरफ पूरे विश्व का ध्यान आकर्षित करने के उद्देश्य से इस दिवस को मनाया जाता है। 2022 में डेयरी नेट जीरो इस दिवस की थीम है। विश्व दुग्ध दिवस 2001 में मनाया जाना शुरू किया गया था और तब से लेकर अभी तक हर साल ये 1 जून को मनाया जाता है। डेयरी नेट जीरो 2022 में विश्व दुग्ध दिवस की थीम है। क्लियर? यहाँ तक के सभी क्वेश्चन आपको इजीली समझ में आ गए होंगे। आगे बढ़ने से पहले आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट दे देता हूँ फ्रेंड्स। देखिए क्रेजी जीके ट्रिक के एप्लीकेशन पर अब आप सभी के लिए सभी सब्जेक्ट के कोर्सेस अवेलेबल हैं, जैसे Indian geography, world geography, mathematics, चाहे वो बेसिक हो या एडवांस हो, पॉलिटी, इंडियन हिस्ट्री या साइंस, जितने भी कोर्सेस है फ्रेंड्स इनके अलावा वो सभी आपको क्रेजी जीके ट्रिक के एप्लीकेशन पर मिल जाएंगे। तो अगर आप इन सभी कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं तो बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में आपके लिए क्रेजी जीके ट्रिक के एप्लीकेशन पर ये सभी कोर्सेस अवेलेबल हैं। अधिक जानकारी के लिए आप इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा देखिए क्रेजी जीके ट्रिक के एप्लीकेशन पर अब आप सभी के लिए सभी सब्जेक्ट की ई बुक भी अवेलेबल है। इनकी विशेषता है या तो आप पूरी ई बुक ज्वाइन कर सकते हैं और अगर आपको पर्टिकुलर कोई टॉपिक पढ़ना है तो उसकी ई बुक भी आप क्रेजी जीके ट्रिक के एप्लीकेशन से ले सकते हैं। इसके अलावा काफ़ी सारा study material crazy GK trick के एप्लीकेशन पर विदाउट कॉस्ट अवेलेबल करवाया गया है, तो आप उसका भी बेनिफिट उठा सकते हैं। बिना देर किए प्ले स्टोर से crazy GK trick application download कर लीजिए। चलिए अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, प्रतिवर्ष विश्व तंबाकू निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व तंबाकू निषेध दिवस हर साल 31 मई को मनाया जाता है। 1987 में WHO ने इसके लिए प्रस्ताव पारित किया था ताकि पूरे वर्ल्ड में तंबाकू से होने वाली बीमारियों के प्रति लोगों को जागरूक किया जा सके और इसके प्रस्ताव पास करने के बाद 1988 में 7 अप्रैल को इसे मनाया जाना शुरू किया गया। लेकिन इसी के अगले साल जब इसे मनाया गया तो इसकी डेट हटाकर 31 मई कर दी गई। तब से लेकर आज तक ये हर साल 31 मई के दिन मनाया जाता है। 2022 में तंबाकू हमारे पर्यावरण के लिए एक खतरा है, विश्व तंबाकू निषेध दिवस की थीम है। कब मनाया जाता है? 31 मई को। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किस दिन को इस्लामोफोबिया दिवस के रूप में स्थापित किया है? तो देखिए यूनाइटेड नेशन महासभा ने हर साल 15 मार्च को इस्लामोफोबिया दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की है।
इसकी शुरुआत हाल ही में 2022 में ही की गई है और पहली बार 2022 में इसे 15 मार्च के दिन मनाया गया है। पूरे वर्ल्ड में इस्लामोफोबिया मतलब इस्लाम के प्रति जो घृणा है उसे खत्म करने के उद्देश्य से इस दिवस को मनाए जाने की घोषणा की गई है। तो इस्लामोफोबिया दिवस हर साल 15 मार्च को मनाया जाएगा। आंसर सी। 7 अप्रैल को प्रत्येक वर्ष विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है। इस वर्ष थीम क्या है? तो देखिए वर्ल्ड हेल्थ डे जो कि हर साल 7 अप्रैल को मनाया जाता है फ्रेंड्स, 2022 में अवर प्लेनेट our health ये विश्व स्वास्थ्य दिवस की थीम है। इसे डब्ल्यू एच ओ के स्थापना दिवस के रूप में मनाया जाता है क्योंकि डब्ल्यू एच ओ की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को की गई थी और इसके बाद 1950 में इस दिवस को पहली बार 7 अप्रैल के दिन मनाया गया था। तब से लेकर आज तक 7 अप्रैल को हर साल विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। अवर प्लेनेट our health विश्व स्वास्थ्य दिवस की 2022 में थीम है। Answer A. प्रतिवर्ष विश्व फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व फोटोग्राफी दिवस हर साल 19 अगस्त को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत देखिए सबसे पहली बार 2010 में की गई थी। फोटोग्राफी के इतिहास और कला को प्रदर्शित करना और उसके बारे में लोगों को जागरूक करना विश्व फोटोग्राफी दिवस का उद्देश्य है। 2022 में pandemic lockdown through the lens विश्व फोटोग्राफी दिवस की थीम है। हाल ही में 19 अगस्त 2022 को इसे मनाया गया है। आंसर बी हो जाएगा। इस साल विश्व पर्यटन दिवस की थीम क्या थी? तो देखिए सबसे पहले ये जान लेते हैं कि विश्व पर्यटन दिवस मनाया कब जाता है। तो पूरे विश्व में वैश्विक पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से 27 सितंबर को विश्व पर्यटन दिवस के रूप में मनाया जाता है। कब? 27 सितंबर को। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हमको डेट मिल गई। अब हम बात करते हैं कि 2022 में इसकी थीम क्या है। तो 2022 में रीथिंकिंग टूरिज्म विश्व पर्यटन दिवस की थीम है। आंसर ए यहाँ पर सही हो जाएगा। रीथिंकिंग टूरिज्म विश्व पर्यटन दिवस की 2022 में थीम है, जिसे हर साल 27 सितंबर को मनाया जाता है। इस दिवस को मनाए जाने की शुरुआत 1980 में की गई थी। प्रतिवर्ष 26 अगस्त को विश्व भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो देखिए हर साल 26 अगस्त को महिला समानता दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब देखिए ये जो दिवस है ये अमेरिका के संविधान से जुड़ा हुआ है। अमेरिका के संविधान में देखिए 19वां संविधान संशोधन किया गया था और इसके माध्यम से महिलाओं को वोट देने का अधिकार दिया गया था। महिलाओं की स्थिति मजबूत करने और हर क्षेत्र में उन्हें सम्मान दिलाने या फिर यूं कहा जाए कि महिला सशक्तिकरण के उद्देश्य से हर साल 26 अगस्त को महिला समानता दिवस के रूप में मनाया जाता है। आंसर हो जाएगा महिला समानता दिवस।
हर साल 26 अगस्त को मनाया जाता है। ओके, इसके बाद अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। प्रतिवर्ष विश्व आदिवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व आदिवासी दिवस हर साल देखिए 9 अगस्त को मनाया जाता है। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन ने आदिवासियों के हितों व अधिकारों की रक्षा के लिए 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस की घोषणा की थी और 1994 से प्रतिवर्ष विश्व आदिवासी दिवस के रूप में 9 अगस्त को मनाया जा रहा है। देखिए, आप सभी को पता होगा कि पूरे वर्ल्ड में लगभग 40 करोड़ आदिवासी जनसंख्या है और भारत के प्रोस्पेक्टिव से देखें तो भारत की कुल आबादी में से 8.6% जो है वो जनजाति के लोग हैं, मतलब आदिवासी लोग हैं, जो कि भारत की कुल जनसंख्या का लगभग 10 करोड़ होता है। इसीलिए इनके अधिकारों की रक्षा की जाए, इन्हें मुख्य धारा में लाने का प्रयास किया जाए, इसी उद्देश्य से विश्व आदिवासी दिवस हर साल 9 अगस्त को मनाया जाता है। विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2022 की थीम क्या है? तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन तो ये आता है कि विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया कब जाता है। तो देखिए, पूरे वर्ल्ड में आर्द्रभूमि संरक्षण के लिए लोगों को प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से 2 फरवरी को हर साल विश्व आर्द्रभूमि दिवस के रूप में मनाया जाता है। अब 2 फरवरी को ही क्यों मनाया जाता है? तो देखिए, 2 फरवरी 1971 को ईरान के रामसर में एक सम्मेलन आयोजित किया गया था जो कि आर्द्र भूमि संरक्षण से संबंधित था। इसे रामसर सम्मेलन कहा जाता है। इसी दिन मतलब 2 फरवरी को सभी सदस्य देशों ने इस प्रस्ताव पर हस्ताक्षर किए थे। इसीलिए विश्व आर्द्रभूमि दिवस भी 2 फरवरी को हर साल मनाया जाता है। अब 2022 में देखिए, wetland action for people and nature, ये विश्व आर्द्रभूमि दिवस की थीम है। तो आंसर हो जाएगा answer B, wetland action for people and nature विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2022 की थीम है। प्रतिवर्ष भारत में आतंकवाद विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? तो एंटी टेररिज्म डे हर साल भारत में देखिए 21 मई को मनाया जाता है। 21 मई भारत के पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी की पुण्यतिथि है। 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे में इन्हें तमिलनाडु में देखिए एक आतंकवादी हमले में इनकी हत्या कर दी गई थी। तो 21 मई को इनकी पुण्यतिथि के दिन को आतंकवाद विरोधी दिवस के रूप में भारत में मनाया जाता है। शांति व सद्भावना को बढ़ाना इस दिन को मनाए जाने का उद्देश्य है। 21 मई। ओके, इसके बाद आगे देखते हैं। प्रतिवर्ष 24 अक्टूबर को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आप सभी इसके बारे में जानते हैं। 24 अक्टूबर को हर साल संयुक्त राष्ट्र दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि इस दिन 1945 में यूएनओ की स्थापना हुई थी, जो कि पूरे विश्व में शांति, विकास और मानव अधिकारों के संरक्षण के लिए काम करने वाली संस्था है। जब इसकी स्थापना हुई थी तब इक्यावन देश यूएनओ के सदस्य थे। वर्तमान में इसके सदस्य देशों की संख्या 193 है।
इसका मुख्यालय अमेरिका के न्यूयॉर्क में स्थित है और इसके वर्तमान में महासचिव एंटोनियो गुटेरेस है। तो यूएनओ डे 24 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है। किस दिन प्रतिवर्ष राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस भारत में हर साल 5 अक्टूबर को मनाया जाता है। देखिए, national board of wild life द्वारा डॉल्फिन संरक्षण के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से 5 अक्टूबर को राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस मनाए जाने की घोषणा की गई थी और 2010 से इसे हर साल 5 अक्टूबर को मनाया जा रहा है। विश्व स्तर पर मनाया जाने वाला विश्व मृदा दिवस पहली बार कब मनाया गया था? तो देखिए, पूरे वर्ल्ड में मृदा की गुणवत्ता के प्रति लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से विश्व मृदा दिवस की शुरुआत की गई थी और पहली बार इसे 5 दिसंबर 2014 को मनाया गया था। आंसर बी हो जाएगा। 5 दिसंबर को हर साल वर्ल्ड सॉइल डे के रूप में मनाया जाता है। 2022 में सॉइल्स वेयर फूड बिगिंस विश्व मृदा दिवस की थीम है। पहली बार कब मनाया गया था? 5 दिसंबर 2014 को। Answer B. इसके बाद क्वेश्चन देखिए, प्रतिवर्ष राष्ट्र पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस हर साल 24 अप्रैल को मनाया जाता है। कारण आप सभी को पता है, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे में भारत में तिहत्तरवां संविधान संशोधन लागू किया गया था, जो कि पंचायती राज से संबंधित है। इसीलिए राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस हर साल 24 अप्रैल को मनाया जाता है। 21 सितंबर को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस साल इसकी थीम क्या थी? तो देखिए, पहला फैक्ट आपको यहाँ पर यह मिला कि अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस, जिसे इंटरनेशनल पीस डे के नाम से जाना जाता है, 21 सितंबर को हर साल मनाया जाता है। वर्ल्ड के सभी देशों और लोगों के बीच में शांति स्थापित करने के उद्देश्य से और शांति के प्रति, भाईचारे के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से इंटरनेशनल पीस डे मनाया जाता है। 2022 में देखिए, end racism build peace international peace day की थीम है। आंसर ए यहां पर सही हो जाएगा। पहली बार 1981 में इंटरनेशनल पीस डे के रूप में 21 सितंबर को मनाया गया था। प्रतिवर्ष विश्व मलेरिया दिवस का आयोजन कब किया जाता है? तो विश्व मलेरिया दिवस हर साल 25 अप्रैल को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत देखिए 2008 में पहली बार अफ्रीका महाद्वीप से की गई थी। 2022 में harness innovation to reduce the malaria disease burden and save lives विश्व मलेरिया दिवस की थीम है। हर साल ये 25 अप्रैल को मनाया जाता है। Answer D. ओके, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं।
आठवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम क्या है? तो देखिए, एट्थ इंटरनेशनल योगा डे जो कि हाल ही में 2022 में मनाया गया है फ्रेंड्स, इसकी थीम है 2022 में मानवता के लिए योग, या यूं कहा जाए योगा फॉर ह्यूमैनिटी। ये थीम है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की 2022 में। अब यहाँ पर यह भी याद रखिएगा कि ये एट्थ इंटरनेशनल योगा डे है जो कि 2022 में मनाया गया है। सबसे पहली बार यूएनओ के द्वारा 2014 में इसके लिए प्रस्ताव पास किया गया था और सबसे पहली बार इंटरनेशनल योगा डे 2015 में मनाया गया था और हर साल 21 जून को इंटरनेशनल योगा डे के रूप में मनाया जाता है। तो ये भी याद रखिएगा, डेट भी काफ़ी एग्जाम में पूछी जाती है। तो मानवता के लिए योग इंटरनेशनल योगा डे 2022 की थीम है। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए, इंटरनेशनल लेबर डे ये हर साल 1 मई को पूरे विश्व में मनाया जाता है। सभी लेबर्स के अधिकारों के बारे में जागरूकता फैलाने और उनकी उपलब्धियों को चिन्हित करने के उद्देश्य से हर साल पूरे विश्व में इंटरनेशनल लेबर डे के रूप में 1 मई को मनाया जाता है। आंसर सी हो जाएगा। 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। 2022 में इसकी थीम क्या थी? तो देखिए, फर्स्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट, राष्ट्रीय मतदाता दिवस जिसे नेशनल वोटर्स डे के नाम से जाना जाता है, हर साल 25 जनवरी को मनाया जाता है। 2022 में समावेशी, सुगम एवं सहभागी निर्वाचन की ओर अग्रसर राष्ट्रीय मतदाता दिवस की थीम है। आंसर ए यहां पर करेक्ट हो जाएगा। राष्ट्रीय मतदाता दिवस हर साल 25 जनवरी को मनाया जाता है। इसके बाद अगले क्वेश्चन पर आ जाइए। क्वेश्चन देखिए, 2022 में अर्थ डे की थीम क्या थी जो 22 अप्रैल को आयोजित किया गया? तो देखिए, अर्थ डे हर साल 22 अप्रैल को मनाया जाता है। 2022 में इन्वेस्ट इन our planet पृथ्वी दिवस की थीम है। आंसर ए हो जाएगा। पूरी पृथ्वी को बेहतर बनाने के लिए, रहने योग्य बनाया जा सके, पर्यावरण प्रदूषण को खत्म किया जा सके, इसके लिए पूरे विश्व में लोगों में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से अर्थ डे के रूप में 22 अप्रैल को मनाया जाता है। इन्वेस्ट इन our planet 2022 में अर्थ डे की थीम है। आंसर ए हो जाएगा। हाल ही में प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया गया? तो प्रवासी भारतीय दिवस हर साल 9 जनवरी को मनाया जाता है। ये दिन इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटकर आए थे। इसी दिन के उपलक्ष्य में पूरे भारत में प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में मनाया जाता है। पहली बार 2003 में प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया था और इसका जो पहला सम्मेलन है, जो कि प्रवासी भारतीय सम्मेलन के नाम से जाना जाता है, जनवरी 2003 में दिल्ली में आयोजित किया गया था। इस साल 2023 में प्रवासी भारतीय सम्मेलन मध्य प्रदेश के इंदौर में आयोजित किया गया है।
तो प्रवासी भारतीय दिवस हर साल 9 जनवरी को मनाया जाता है। 18 अप्रैल को प्रतिवर्ष किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो पूरे विश्व में 18 अप्रैल को विश्व धरोहर दिवस मतलब वर्ल्ड हेरिटेज डे के रूप में मनाया जाता है। 2022 में धरोहर और जलवायु मतलब हेरिटेज एंड क्लाइमेट 2022 में विश्व धरोहर दिवस की थीम है। आंसर डी हो जाएगा। अब देखिए वर्ल्ड हेरिटेज डे की अगर हम बात करें तो ये यूनेस्को के द्वारा शुरू किया गया था, जिसकी स्थापना 4 अप्रैल 1946 में की गई थी। पूरे विश्व में हेरिटेज घोषित करने का अधिकार यूनेस्को को दिया गया है। इसका मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में स्थित है और वर्तमान में आंद्रे एंजोले इसके महानिदेशक है। इसे भी याद रखिएगा, यूनेस्को के बारे में काफ़ी एग्जाम में डिटेल पूछी जाती है। तो हम क्वेश्चन पर आ जाते हैं। 18 अप्रैल को वर्ल्ड हेरिटेज डे के रूप में मनाया जाता है। Heritage and climate world heritage day की 2022 में थीम थी। किस दिन हर साल भारत में राष्ट्रीय खेल दिवस आयोजित किया जाता है? तो देखिए नेशनल स्पोर्ट्स डे हर साल 29 अगस्त को मनाया जाता है। 29 अगस्त देखिए मेजर ध्यानचंद की जयंती है, जो कि हॉकी के जादूगर कहलाते हैं। इनका जन्म 29 अगस्त 1905 को इलाहाबाद में हुआ था। हॉकी में इनकी उपलब्धियों के कारण इनकी जयंती 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में भारत में मनाया जाता है। आंसर बी। विश्व जनसंख्या दिवस 2022 की थीम क्या है? वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 2022। अगर हम इसकी बात करें तो ये हर साल देखिए 11 जुलाई को मनाया जाता है। पहले तो डेट ही याद रखिएगा, यही इंपॉर्टेंट है और सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछी जाती है। 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के रूप में मनाया जाता है। अब देखिए 2022 में अगर हम इसकी थीम की बात करें तो 8 बिलियन की दुनिया सभी के लिए एक लचीले भविष्य की ओर, a world of 8 billions toward a resilient future for all, ये विश्व जनसंख्या दिवस 2022 की थीम है। आंसर बी हो जाएगा। देखिए सबसे पहली बार 1990 में 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के रूप में पूरे विश्व में 90 से अधिक देशों ने मिलकर मनाया था। जब से लेकर आज तक हर साल 11 जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के रूप में मनाया जा रहा है। A world of 8 billions toward a resilient future for all विश्व जनसंख्या दिवस 2022 की थीम है। इसके बाद सबसे लास्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, प्रतिवर्ष विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए विश्व खाद्य दिवस हर साल 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। अब एक्चुअल में इसको बनाए जाने का कारण क्या है? तो देखिए 1945 में 16 अक्टूबर के दिन यूनाइटेड नेशन के खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना की गई थी। तो इसकी स्थापना दिवस की याद में विश्व खाद्य दिवस 16 अक्टूबर को हर साल मनाया जाता है। 2022 में लिव नो वन बिहाइंड मतलब किसी को भी पीछे ना छोड़े, ये विश्व खाद्य दिवस की थीम है।
कब मनाया जाता है? 16 अक्टूबर को। यूनाइटेड नेशन खाद्य एवं कृषि संगठन, जिसकी स्थापना के उपलक्ष्य में इसे मनाया जाता है, ये संस्था वैश्विक स्तर पर भूखमरी को समाप्त करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों का नेतृत्व करती है और पूरे विश्व का सहयोग करती है। विश्व खाद्य दिवस इसी की स्थापना की याद में 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। क्लियर? तो फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पर हमने 2022 के मोस्ट इंपॉर्टेंट 30 Days और उनकी थीम को बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया है। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिर मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप हमारे साथ बने रहिए। नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मुलाकात करेंगे। ख्याल रखिए अपना। जय हिंद, जय भारत।